नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel study best education में आप सभी लोगों का स्वागत है। आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए, क्योंकि फ्रेंड्स इस वीडियो में एक से सात जून तक के सभी टॉप Current Affairs के क्वेश्चंस एंड इंपॉर्टेंट जीके के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, जो कि आगामी एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे। और फ्रेंड्स सभी क्वेश्चन को हमने सेलेक्ट कर लिया है, तो पूरा वीडियो ध्यान से जरूर देखिए। चलिए फ्रेंड्स एक मोटिवेशनल थॉट के साथ डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स किसी ने एक कमाल की बात कही है, असफलता एक चुनौती है, इसे स्वीकार करो, क्या कमी रह गई देखो और सुधार करो। जब तक ना सफल हो नींद चैन को त्यागो तुम, संघर्षों का मैदान छोड़ मत भागो तुम। कुछ किए बिना ही जग में जय जयकार नहीं होती, कुछ किए बिना ही जग में जय जयकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। चलिए साथियों इस मोटिवेशनल थॉट्स के साथ फर्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। लॉकडाउन फोर को सरकार ने एक जून को ख़त्म कर दिया है और इसके लिए कौन सी गाइडलाइन जारी की है, तो उसका नाम क्या है, तो गवर्नमेंट के द्वारा उसका नाम अनलॉक फर्स्ट दिया गया है। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें साथियों, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी हाल ही में खेल मंत्रालय ने भारतीय खेल प्राधिकरण के महानिदेशक के रूप में संदीप प्रधान जी का कार्यकाल कितने साल के लिए बढ़ा दिया है? तो संदीप प्रधान जी का कार्यकाल कितने साल के लिए? दो साल के लिए बढ़ा दिया गया है। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, डोप टेस्ट में फेल होने पर वर्ल्ड एथलेटिक्स डोपिंग निरोधक एजेंसी अर्थात वाडा ने धाविका किरणजीत कौर पर कितने साल का प्रतिबंध लगाया है? तो किरणजीत कौर पर वाडा के द्वारा कितने साल का प्रतिबंध लगा दिया गया है? ये चार साल का प्रतिबंध लगा दिया गया है। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स बात करें वाडा की, तो प्रेजेंट टाइम में इसके अध्यक्ष जो हैं सर क्रेग रीड जी हैं, मुख्यालय मॉन्ट्रियल जो कि कनाडा में है, तो इसे भी ध्यान रखेंगे। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में वित्तीय वर्ष 2019-20 में किस देश का प्रत्यक्ष विदेशी निवेश यानी कि एफडीआई फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट सबसे ज़्यादा रहा? तो सिंगापुर का 2019-20 में भारत में एफडीआई सबसे ज़्यादा रहा, तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स अगर बात करें हम सिंगापुर की, तो प्रेजेंट टाइम में यहाँ के प्रेसिडेंट हलीमा याकूब जी हैं, राजधानी सिंगापुर सिटी है, करेंसी क्या है? सिंगापुरियन डॉलर है, तो इसे भी ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्वाधिक कमाई करने वाले खिलाड़ियों में कौन शीर्ष पर हैं? तो सर्वाधिक कमाई करने वाले खिलाड़ियों में रोजर फेडरर शीर्ष पर हैं। अभी हाल ही में फोर्ब्स के द्वारा 2020 की सूची जारी की गई जिसमें रोजर फेडरर फर्स्ट पोजीशन पर रहे, तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। आपको बता दूं साथियों, जो रोजर फेडरर जी हैं ये टेनिस खिलाड़ी हैं और जो कि स्विट्जरलैंड से बिलोंग करते हैं। और अगर बात करूं आप मतलब क्रिस्टियानो रोनाल्डो की, तो ये फुटबॉल के खिलाड़ी हैं जो कि पुर्तगाल देश की ओर से खेलते हैं और ये दूसरे स्थान पर रहे हैं। तीसरे स्थान पर अर्जेंटीना के फुटबॉलर लियोनेल मेसी रहे हैं, तो इसे भी ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अभी हाल ही में फोर्ब्स की टॉप 100 में शामिल होने वाले एकमात्र भारतीय खिलाड़ी कौन बने हैं? तो ये विराट कोहली जी हैं, तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अभी हाल ही में किसके द्वारा किसके द्वारा माई लाइफ माई योगा प्रतियोगिता का शुभारंभ किया गया है? तो माई लाइफ माई योगा प्रतियोगिता का शुभारंभ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अच्छा साथियों, बात आई है यहाँ योगा की, तो योगा डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? ये 21 जून को सेलिब्रेट किया जाता है, ध्यान रखेंगे। फ्रेंड्स, आपको बता दूँ, जनरली प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा जीवन योग के नाम से भी विख्यात है ये जनरली, और वीडियो ब्लॉगिंग प्रतियोगिता का शुभारंभ किया गया है। और यहीं से एक क्वेश्चन आप ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स कि प्रेजेंट टाइम में जो आयुर्वेद, योग और प्राकृतिक चिकित्सा, यूनानी सिद्ध और होम्योपैथी अर्थात आयुष, इसके मतलब इस मंत्रालय के राज्य मंत्री कौन है? श्रीपाद यसो नाइक जी हैं, तो ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अभी हाल ही में ग्लोबल डे ऑफ पेरेंट्स यानी कि माता पिता दिवस कब मनाया गया है? तो ग्लोबल डे ऑफ पेरेंट्स ये एक जून को मनाया गया है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। साथियों, बात आती है इसका उद्देश्य जनरली विश्व भर के जितने भी पेरेंट्स हैं उनको सम्मानित करने के लिए हर साल एक जून को मनाया जाता है, तो इसे भी ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। किस राज्य ने मजदूर आयोग अर्थात लेबर कमीशन बनाने का ऐलान किया है? तो लेबर कमीशन बनाने का ऐलान मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा किया गया है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। साथियों, यह आयोग जनरली मजदूरों को रिजर्व माइग्रेशन पर काम करेगा और मजदूरों को मध्य प्रदेश में काम दिलाने और बाहरी राज्यों के लिए नियम बनाएगा। अच्छा, यहीं से आप एक ध्यान रखेंगे, अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने माइग्रेशन कमीशन अर्थात प्रवासन आयोग गठित करने का ऐलान किया था, तो यहीं से लिंक करके आप ध्यान रखेंगे। अच्छा साथियों, मध्य प्रदेश की बात करें तो प्रेजेंट टाइम में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी हैं, राज्यपाल लालजी टंडन जी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अभी हाल ही में विश्व दूध दिवस अर्थात वर्ल्ड मिल्क डे ये कब सेलिब्रेट किया गया? तो विश्व दूध दिवस एक जून को मनाया गया। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स, बात ये आती है कि जनरली जो मतलब यह दूध दिवस है, विश्व दूध दिवस, यह संयुक्त राष्ट्र के खाद्य और कृषि संगठन के द्वारा 2001 में फर्स्ट टाइम सेलिब्रेट किया गया था। आप ध्यान रखेंगे राष्ट्रीय दुग्ध दिवस जो कि 26 नवंबर को भारत में मनाया जाता है। अच्छा, 26 नवंबर को क्यों मनाया जाता है? क्योंकि भारत में श्वेत क्रांति लाने वाले डॉक्टर वर्गीज कुरियन जी का जन्म दिवस होता है, इसलिए सेलिब्रेट किया जाता है। तो यहीं से ध्यान रखेंगे लिंक करके आप। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्र सरकार ने भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण अर्थात एफ एस एस ए आई यानी कि food safety and standards authority of India का नया चीफ एग्जीक्यूटिव अफसर यानी कि सी ई ओ किसे नियुक्त किया है? तो अरुण सिंघल जी को नियुक्त किया है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स। और इसका फुल फॉर्म एग्जाम में कई बार पूछा गया है, F S S A I food safety and standards authority of India, तो जरूर ध्यान रखेंगे। चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अभी हाल ही में वाजिद खान जी का निधन हो गया, तो वह किस क्षेत्र से संबंधित थे? तो वाजिद खान जी प्रसिद्ध गायक एवं संगीतकार, अर्थात उपयुक्त दोनों, तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हाल ही में किस देश ने लाख की खेती को कृषि का दर्जा प्रदान किया है? तो लाख की खेती को कृषि का दर्जा छत्तीसगढ़ की राज्य सरकार ने प्रदान किया है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। साथियों अगर हम छत्तीसगढ़ की बात करें तो प्रेजेंट टाइम में मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी हैं, राज्यपाल अनुसुईया उइके जी हैं और इसका गठन एक नवंबर 2000 को हुआ था, ध्यान रखेंगे। चलिए फ्रेंड्स, और अभी हाल ही में राजीव गांधी किसान न्याय योजना की शुरुआत छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट के द्वारा की गई थी और अभी हाल ही में छत्तीसगढ़ के पहले मुख्यमंत्री अजीत जोगी जी का निधन हो गया था। तो दो तीन इंपॉर्टेंट फैक्ट्स ध्यान रखेंगे, एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अभी हाल ही में किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने कोरोना वायरस के कारण खीर भवानी मेला को स्थगित कर दिया है? तो खीर भवानी मेला को जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश ने स्थगित कर दिया है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा, ध्यान रखेंगे साथियों। चलिए आप याद रखेंगे कि जो जम्मू कश्मीर है उसके जो वहाँ का प्रसिद्ध केसर है उसको भी हाल ही में जीआई टैग मिला है, तो इसे भी ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा देश विश्व का दूसरा सबसे बड़ा मोबाइल निर्माता बन गया है? तो दूसरा सबसे बड़ा मोबाइल निर्माता अपना प्यारा भारत देश बन गया है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अच्छा साथियों, बात ये आती है दूसरे स्थान पर अपना प्यारा भारत देश है, तो फर्स्ट पोजीशन पर कौन सा देश है? तो चाइना है फर्स्ट पोजीशन पर, इसे भी ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। अभी हाल ही में खेलो इंडिया ई पाठशाला कार्यक्रम का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? तो खेलो इंडिया ई पाठशाला कार्यक्रम का उद्घाटन, नाम ही है खेलो, इसके मतलब खेल मंत्री कौन? खेल मंत्री किरण रिजिजू के द्वारा इसका शुभारंभ किया गया। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अभी हाल ही में तेलंगाना ने अपना स्थापना दिवस सेलिब्रेट किया, तो कब सेलिब्रेट करता है तेलंगाना अपना स्थापना दिवस? दो जून को। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्यों फ्रेंड्स? क्योंकि दो जून सन 2014 को आंध्र प्रदेश को अलग करके तेलंगाना को एक स्वतंत्र राज्य के रूप में मतलब बनाया गया था, इसलिए दो जून को तेलंगाना अपना स्थापना दिवस के रूप में मनाता है, ध्यान रखेंगे। और साथियों अभी हाल ही में तेलंगाना जो तेलंगाना की अगर बात करें हम तो वहाँ के तेलिया रुमाल को जीआई टैग मिला था, तेलिया रुमाल को, तो ध्यान रखें कि एग्जाम में जीआई टैग से एक क्वेश्चन जरूर पूछता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हाल ही में सेंट्रल मरीन फिशरीज इंस्टीट्यूट के शोधकर्ताओं के द्वारा मन्नार की खाड़ी में स्थित सेतुकराई तट पर मछली की किस दुर्लभ प्रजाति की खोज की गई है? तो यह मछली की दुर्लभ प्रजाति है जिसका नाम है band tail scorpion fish. Option A correct answer हो जाएगा। जनरली साथियों यह मछली जहरीले कांटे से युक्त है और शिकार करते समय तथा शिकार से बचने के लिए अपना रंग बदलने में भी सक्षम है, तो इसे भी ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। अभी हाल ही में दिल्ली में जासूसी करते हुए पकड़े गए पाकिस्तानी उच्चायोग के दो अफसरों को भारत ने क्या घोषित करके देश से जाने को कहा है? तो भारत ने परसोना नॉन ग्राटा घोषित करके देश से बाहर जाने को कहा है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। साथियों, जो ये टर्म है पर्सोना नॉन ग्राटा, बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म है। इसका अर्थ क्या होता है तो आप ध्यान रखेंगे, इसका अर्थ होता है जनरली यह लैटिन वर्ड है और इसका मतलब प्रयोग ऐसे व्यक्ति के लिए किया जाता है जो कि अनजान है और जिसे स्वीकार नहीं कर सकते हैं, यानी कि अस्वीकृत व्यक्ति। तो इसका अर्थ एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो ध्यान रखेंगे साथियों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। अभी हाल ही में केंद्रीय कैबिनेट ने 1 जून 2020 को एमएसएमई की परिभाषा बदल दी है और इसके तहत कितनी रकम तक के निवेश और कारोबार वाले माइक्रो सूक्ष्म इंडस्ट्री अब कहलाएंगे। तो जनरली एक जिनका इन्वेस्टमेंट यानी कि निवेश एक करोड़ और कारोबार पाँच करोड़ रुपए का होगा, वो हो एमएसएमई के तहत आएंगे। तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा, ध्यान रखेंगे। साथियों, आपको बता दूं कि जनरली ये फैसला प्रधानमंत्री की अध्यक्षता वाली केंद्रीय कैबिनेट के द्वारा लिया गया। तो और अब जनरली वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी के द्वारा जो 14 मई 2020 को आत्मनिर्भर भारत के तहत किया गया था, तो अब जनरली इसका फैसला मंत्रिमंडल ने किया है, तो ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स। और आपको बता दूं जनरली इससे पहले 25 लाख को माइक्रो यूनिट कहते थे, लेकिन अब यह एक करोड़ के निवेश तक को माइक्रो यूनिट कहेंगे, तो इसे भी ध्यान रखेंगे साथियों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ने से पहले मैं आपको याद दिला दूं, अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगती हो तो प्लीज़ एक लाइक जरूर करें और अपने फ्रेंड जोन में जरूर शेयर करें, क्योंकि आपके एक लाइक से ही नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिलती है साथियों। चलिए ज़रूर आप शेयर करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अभी हाल ही में निर्वाचन आयोग ने लॉकडाउन की वजह से स्थगित राज्यसभा चुनाव अब कब करवाने का फैसला किया है? तो निर्वाचन आयोग के द्वारा जो ये राज्यसभा का चुनाव है ये 19 जून को कराने का फैसला किया गया है। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। साथियों, जनरली 24 सीटों पर इलेक्शन होगा और यहीं से आप ध्यान रखेंगे कि प्रेजेंट टाइम में भारत के जो मुख्य निर्वाचन आयुक्त हैं वो कौन है? सुनील अरोड़ा जी हैं, जो कि तेईसवें नंबर के हैं। ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने कितने खरीफ फसलों का न्यूनतम समर्थन मूल्य अर्थात कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस बढ़ाया है? तो कितने फस, कितने फसलों का? ये चौदह इंपॉर्टेंट फसलों का आ, मतलब एमएसपी बढ़ा दिया है। तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। साथियों, ये नीचे लिस्ट दी गई है, आप pdf download करके इसको पूरा ध्यान से देख सकते हैं। हो सकता है इससे एक क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाए। और साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्रिटेन में भारत का नया उच्चायुक्त अर्थात हाई कमिश्नर किसे नियुक्त किया गया है? तो ब्रिटेन में भारत का न्यू हाई कमिश्नर किसे नियुक्त किया गया है? गायत्री आई कुमार को। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। ध्यान रखेंगे साथियों, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करें तो अभी हाल ही में आई I F L यानी कि finance I I F L finance ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो brand ambassador I I F L ने किसे बनाया है? रोहित शर्मा जी को बनाया है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा साथियों, ध्यान रखेंगे। अच्छे बात करें हम आई I F L की, तो इसकी फुल फॉर्म होती है इंडिया इन इन्फोलाइन, क्या इंडिया इन्फोलाइन लिमिटेड। इसकी स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे की गई थी। मुख्यालय मुंबई में है। चेयरमैन बालाजी वासुदेवा जी हैं, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अभी हाल ही में जी सेवन में किस देश को शामिल करने के डोनाल्ड ट्रंप के प्रस्ताव को कनाडा और यूके ने खारिज कर दिया है? तो जी सेवन में किस देश को शामिल करने की बात की जा रही थी? रूस के, तो इसे कनाडा और यूके द्वारा खारिज कर दिया गया है। तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तूफान निसर्ग, जो भी हाल ही में साथियों जो निसर्ग तूफान है ये जनरली महाराष्ट्र गुजरात के तटीय क्षेत्रों को बहुत प्रभावित किया है इसने। तो निसर्ग नाम जनरली किस देश को द्वारा दिया गया है? तो यह नाम बांग्लादेश के द्वारा दिया गया है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। ध्यान रखेंगे साथियों, और यहीं से आप लिंक करके ध्यान रखेंगे कि अभी हाल ही में अम्फान जो कि तूफान आया था बे ऑफ बंगाल में, जिससे मतलब वेस्ट बंगाल और उड़ीसा राज्य बहुत ज़्यादा प्रभावित हुए थे, तो अम्फान का नाम थाईलैंड के द्वारा दिया गया था, इसे भी ध्यान रखेंगे। अच्छा साथियों, निसर्ग जो है इसका अर्थ होता है जनरली प्रकृति, तो इसे ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अभी हाल ही में केंद्र सरकार ने स्ट्रीट वेंडर्स के लिए हाल ही में कौन सी योजना शुरू की है? तो स्ट्रीट वेंडर्स के लिए पीएम स्वनिधि योजना की घोषणा केंद्र सरकार के द्वारा की गई है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। जनरली साथियों जो यह योजना है यह भारत सरकार के द्वारा एक जून 2020 को शुरू की गई है और इसमें आप ध्यान रखेंगे पीएम <clears throat> इसकी फुल फॉर्म भी एग्जाम में पूछी जा सकती है। क्या प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर्स क्या आत्मनिर्भर निधि एक क्रेडिट सुविधा मतलब योजना है, तो ध्यान रखेंगे। और इसके तहत जनरली 50 लाख से अधिक शहरी और ग्रामीण स्ट्रीट वेंडर्स की मदद की जाएगी। और इस योजना के अकॉर्डिंग साथियों दस हज़ार रुपये कर्ज के रूप में दिया जाएगा और इस कर्ज को एक साल के भीतर सभी बैंड जितने भी वेंडर्स लेते हैं उनको किस्त के रूप में वापस मतलब किया जाएगा, यानी गवर्नमेंट के द्वारा वापस लिया जाएगा, तो इसे ध्यान रखेंगे। चलिए साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन को पढ़ते हैं। अभी हाल ही में वर्ल्ड बाइसिकल डे यानी कि विश्व साइकिल दिवस कब मनाया गया? तो विश्व साइकिल दिवस साथियों ये तीन जून को मनाया गया। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। बात यह आती है साथियों की आखिरकार मतलब क्यों यह दिवस सेलिब्रेट करते हैं, क्योंकि जनरली विशेषज्ञों और डॉक्टर्स का ये कहना है कि हर दिन अगर 20 मिनट साइकिल हम चलाते हैं तो हमारी जो इम्यूनिटी पावर है वो बूस्ट होगी, यानी और जितनी भी प्रकार की बीमारियां हैं लगभग सभी प्रकार की बीमारियों से बचा सकता है, बचा जा सकता है, तो ध्यान रखेंगे साथियों। और आप जानते हैं साइकिल चलाने से जनरली ब्लड जो ब्लड सर्कुलेशन होता है, रक्त संचार, वो पूरी बॉडी में प्रॉपर होता है और इससे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है, तो ध्यान रखेंगे। इसलिए आप सभी लोग जरूर साइकिलिंग किया करें। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
देश के किस राज्य में लगातार बारिश होने के कारण भूस्खलन की चपेट में आने से लगभग 20 से ज़्यादा लोगों की मौत हो गई है? तो भूस्खलन के द्वारा जनरली फ्रेंड्स 20 से ज़्यादा लोगों की मौत हो गई है, तो यह असम राज्य में ऐसा हुआ है। तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। साथियों अगर हम बात करें असम की तो प्रेजेंट टाइम में मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल जी हैं। कैपिटल क्या है? दिसपुर है, ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अभी हाल ही में वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा कोविड नाइन्टीन के इलाज में जो हाइड्रोक्लोरोक्विन दवा का ट्रायल मतलब फिर से शुरू कर दिया गया है, क्योंकि पिछली बार ऐसा हुआ था, यह ट्रायल एक जनरल मतलब किस जनरल में प्रकाशित रिसर्च की वजह से रोक दिया गया था, जिसके आंकड़े गलत पाए गए। तो जनरली लासेंट और New England Journal of Medicine इन्होंने अपनी रिसर्च मतलब प्रकाशित की और उसमें कहा कि जो हाइड्रोक्लोरोक्विन है यह कारगर नहीं है कोविड नाइन्टीन के इलाज में, लेकिन यह गलत पाया गया है, तो दोबारा हाइड्रोक्लोरोक्विन का इस्तेमाल किया जाने लगा है। तो ध्यान रखेंगे साथियों, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। अभी हाल ही में I can't breathe, I can't breathe ये नारा किस देश में नस्लीय भेदभाव के खिलाफ चल रहे देशव्यापी प्रदर्शन का मुख्य हिस्सा पहचान बन गया है? तो आई कांट ब्रेथ नारा जो है यूएसए में नस्लीय भेदभाव के खिलाफ चल रहे देशव्यापी प्रदर्शन का मुख्य नारा बन गया है, तो इसलिए ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। ध्यान रखेंगे साथियों, क्योंकि अभी हाल ही में साथियों बहुत ही हिंसक प्रदर्शन चल रहा है अमेरिका में, तो इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, ध्यान रखेंगे। और आप न्यूज भी देख रहे होंगे। चलिए साथियों, अगर हम बात करें यूएसए की, यानी कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, और कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स की बात करें तो यहाँ की जो संसद है उसको कांग्रेस के नाम से जाना जाता है, तो ध्यान रखेंगे साथियों। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हाल ही में किस मंत्रालय के द्वारा one year of Modi 2.0 जो कि ई बुकलेट है इसका विमोचन किया गया है? तो one year of Modi 2.0 e booklet का विमोचन सूचना और प्रसारण मंत्रालय के द्वारा किया गया है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अच्छा साथियों, बात यह आती है कि सूचना और प्रसारण मंत्री प्रेजेंट टाइम में कौन है? तो प्रकाश जावड़ेकर जी हैं, ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अभी हाल ही में केंद्रीय कैबिनेट ने 3 जून 2020 को कोलकाता पोर्ट का नाम बदलकर किसके नाम पर रखने की मंजूरी दे दी है? तो जो कोलकाता पोर्ट है इसका नाम चेंज करके श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट कर दिया जाएगा, तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स जनरली आपको बता दूँ, फरवरी में कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट की 150वीं वर्षगांठ मनाई गई थी और इसी के शुभ अवसर पर श्यामा प्रसाद मुखर्जी जी का नाम रखा गया और अब मंजूरी दे दी गई है, तो अब इन्हीं के नाम पर कोलकाता पोर्ट का नाम हो जाएगा, ध्यान रखेंगे साथियों। अच्छा साथियों, कुछ मैं आपको बताऊं श्यामा प्रसाद मुखर्जी जी से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट की, तो जनरली ये जवाहरलाल नेहरू की सरकार में मंत्री थे और जो जनसंघ है इसकी स्थापना उन्हीं के द्वारा की गई थी और उनका जन्म कोलकाता में सन 1901 में हुआ था, ध्यान रखेंगे साथियों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
अभी हाल ही में फिनलैंड में भारत के नए राजदूत के रूप में किस नियुक्त किया गया है? तो साथियों रवीश कुमार जी को फिनलैंड में भारत का नया राजदूत नियुक्त किया गया है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ध्यान रखेंगे। अच्छा साथियों, फिनलैंड की बात करें तो जनरली यह एक यूरोपीय देश है, राजधानी हेलसिंकी है। इसकी राजधानी एक बार एग्जाम में पूछी गई थी किसी एग्जाम में, ध्यान रखेंगे। पीएम प्रेजेंट टाइम में सना मारिन जी हैं, जिनकी एज मात्र चौंतीस वर्ष है। यहाँ की करेंसी यूरो है, तो ध्यान रखेंगे साथियों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। अभी हाल ही में कुवैत में भारत का नया राजदूत किसे बनाया गया है? तो कुवैत में भारत का नया राजदूत सिबी जॉर्ज जी को बनाया गया है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा, सिबी जॉर्ज। बात आई है साथियों कुवैत की, कैपिटल कुवैत सिटी है, करेंसी क्या है? कुवैती दिनार। और प्रेजेंट टाइम में यहाँ के जो शासक हैं वो साहब अहमद अल साहब जी हैं, ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बढ़ते हैं। अभी हाल ही में आक्रामक क्या आक्रामकता का शिकार हुए मासूम बच्चों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस यानी कि international day of innocent children victims of aggression कब मनाया जाता है? तो जनरली ये दिवस फ्रेंड्स कब सेलिब्रेट किया जाता है? चार जून को सेलिब्रेट किया जाता है। तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब बात ये आती है साथियों की ये दिवस क्यों मनाया जाता है? तो इसका मेन उद्देश्य मतलब लोगों को बच्चों के अधिकारों के संरक्षण के बारे में जागरूक करना और उनकी पीड़ा को उजागर करना है, ध्यान रखेंगे। और फर्स्ट टाइम 1922 में यह दिवस यूएन के द्वारा घोषित किया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। अच्छा साथियों, इंटरनेशनल सेक्स वर्कर्स डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? तो यह दो जून को सेलिब्रेट किया जाता है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें साथियों, किस भारतीय को British Academy of Film and Television Arts यानी कि बाफ्टा ने अपना नया अध्यक्ष बनाया है? तो बाफ्टा के नए अध्यक्ष जो कि भारतीय हैं कौन बन गए हैं? यह कृष्णेंदु मजूमदार जी बन गए हैं। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। आपको बता दूं साथियों, जनरली इतिहास में करीब सत्तर सालों में ऐसा पहली बार हुआ है कि कोई भारतीय इसके अध्यक्ष पद पर मतलब बने हों, तो ध्यान रखेंगे। और आपको बता दूं जो कृष्णेंदु मजूमदार जी हैं ये एमी विजेता भी हैं और टीवी प्रोड्यूसर भी हैं, ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। अभी हाल ही में इंडिया और ऑस्ट्रेलिया ने किन द्वीप समूहों पर एक दूसरे के नेवल बेस के उपयोग करने का एग्रीमेंट किया है? तो इंडिया और ऑस्ट्रेलिया ने अंडमान निकोबार और कोकोज आइलैंड आ, मतलब कोकोल आइलैंड द्वीप समूहों पर एक दूसरे के नेवल बेस के उपयोग करने का एग्रीमेंट किया है। तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। और साथियों आपको बता दूं जनरली ऐसा एग्रीमेंट के द्वारा चाइना के ऊपर अब लगाम लगाया जा सकेगा, क्योंकि उसकी गतिविधि के लिए बहुत ही बड़ा ये डिसीजन है, ध्यान रखेंगे साथियों। अच्छी अब बात आई चाइना की, तो प्रेजेंट टाइम में चाइना के अगर बात करें हम कौन है, प्रेसिडेंट शी जिनपिंग जी हैं। लेकिन अगर ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो कैपिटल कैनबरा है और ऑस्ट्रेलिया के प्रेजेंट टाइम में जो पीएम है स्कॉट मॉरिसन जी हैं, ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं।
अभी हाल ही में विश्व पर्यावरण दिवस यानी कि वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे कब मनाया गया? तो वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे कब सेलिब्रेट किया गया? पाँच जून को। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। साथियों, बहुत ही इंपॉर्टेंट डे है ये और कई बार एग्जाम में पूछा गया है, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्यों मनाया जाता है आखिरकार ये? तो जनरली लोगों को पर्यावरण के प्रति जागरूक करने के उद्देश्य से इस दिन को सेलिब्रेट किया जाता है। अच्छा, फर्स्ट टाइम कब? उन्नीस सौ बहत्तर में यूनाइटेड नेशन के द्वारा ये मनाया गया। 2020 की थीम बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाती है साथियों, क्या है? सेलिब्रेट बायोडाइवर्सिटी, तो इसे आप ध्यान रखेंगे, सेलिब्रेट बायोडाइवर्सिटी। चलिए साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। अभी हाल ही में बॉलीवुड से जुड़े बासु चटर्जी जी का निधन हो गया, तो वह इनमें से किस वजह से मशहूर थे? तो बासु चट मतलब बासु चटर्जी जी ये फिल्म डायरेक्शन यानी कि फिल्म निर्देशन के क्षेत्र में बहुत ही फेमस थे, तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। साथियों आपको बता दूं जनरली उनका जन्म 30 जनवरी 1930 को राजस्थान के अजमेर में हुआ था, ध्यान रखेंगे। और फ्रेंड्स उनकी कुछ मशहूर फिल्में थी जैसे रजनीगंधा, छोटी सी बात, चितचोर, खट्टा मीठा, ये बहुत ही फेमस फिल्में हैं, ध्यान रखेंगे। और इनको सात बार फिल्म फेयर अवार्ड भी मिल चुका है और उन्नीस सौ बासठ में नेशनल फिल्म अवार्ड भी इनको दिया जा चुका है, तो इसे भी ध्यान रखेंगे साथियों। और 2007 में आईफा ने लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से इनको नवाजा था, तो इससे इंपॉर्टेंट फैक्टर इनसे ध्यान रखेंगे साथियों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को पढ़ते हैं। अभी हाल ही में पीएम नरेंद्र मोदी जी के निजी सचिव थे ये, तो इनको अब विश्व बैंक के कार्यकारी निदेशक के वरिष्ठ सलाहकार के रूप में नियुक्त कर दिया गया है। तो कौन है ये? ये राजीव टोपने जी हैं। कौन? Option D Rajiv Topne, correct answer हो जाएगा। साथियों जनरली इनका कार्यकाल तीन वर्ष के लिए होगा, ध्यान रखेंगे। अच्छा साथियों वर्ल्ड बैंक की बात करें तो प्रेजेंट टाइम में इसके दो अध्यक्ष हैं, डेविड मालपास जी हैं, और डायरेक्टर की बात करें कौन है जी, मतलब एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर वो अर्पणा सुब्रमण्यम जी हैं, जो कि एक आईएएस अफसर हैं, ध्यान रखेंगे साथियों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को पढ़ते हैं। अभी हाल ही में ट्विटर ने अपने बोर्ड का नया अध्यक्ष किसे बनाया है? तो ट्विटर के द्वारा बोर्ड का नया अध्यक्ष पैट्रिक पिचेट जी को बनाया गया है। Patrick Pichette, option A correct answer हो जाएगा। ध्यान रखेंगे साथियों, ट्विटर बहुत ही फेमस सोशल नेटवर्किंग साइट है, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। साथ ही नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, भारत सरकार ने तबलीगी जमात में शामिल होने वाले 2200 से अधिक विदेशी नागरिकों के भारत आने पर कितने साल का प्रतिबंध लगा दिया गया है? तो कितने साल का? दस साल का प्रतिबंध लगा दिया गया है। तो ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब ये है भारत दस साल तक नहीं आ सकते हैं, ध्यान ध्यान रखेंगे साथियों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। किस राज्य में अभी हाल ही में हथनी को विस्फोटक भरा अनानास खिलाने से उसकी मौत हो गई, जिसकी खबर देश भर में चर्चित हुई? तो ऐसा आप जानते हैं सभी लोग, केरला में। ये इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है साथियों क्योंकि ये न्यूज जनरली पूरे भारत में फैली, इसलिए ध्यान रखेंगे। तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा केरला। और ये बहुत ही दर्दनाक साथियों था, बहुत ही दर्दनाक क्या कहा जा सकता है। यहीं से एक चीज़ याद आती है साथियों हमें, मुंशी प्रेमचंद जी ने कहा था कि मनुष्य तो बहुत होते हैं लेकिन मनुष्यता बिरलों में होती है, यानी इंसान तो बहुत होते हैं लेकिन जो इंसानियत नाम की चीज़ होती है वो बहुत बिरलों में ही होती है साथियों। इसलिए देखिए केरला लिटरेसी रेट में तो बहुत ही ज़्यादा आगे है, लेकिन देखिए इस मामले में कितना मतलब दिल दहला देने वाला मामला है। तो साथियों देखिए शिक्षा के साथ साथ संस्कार भी हमारे अंदर होना चाहिए। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं साथियों। भारत सरकार ने विदेशों से लौट रहे भारतीय नागरिकों को अपने देश में रोजगार देने के लिए कौन सी योजना की शुरुआत की गई है भारत सरकार के द्वारा? तो किस योजना की शुरुआत की गई है? स्वदेश योजना की शुरुआत। तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स, जनरली नागरिक उड्डयन मंत्रालय के मुताबिक वंदे भारत मिशन में विदेश में फंसे जिन भारतीयों को वापस लाया जा रहा है तो अब स्वदेश योजना के तहत तो ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। किस देश में मौजूद मतलब साइबेरिया में पावर प्लांट से नदी में डीजल का रिसाव होने पर इमरजेंसी की घोषणा कर दी है? तो ऐसा किस देश ने किया है? रूस ने किया है। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये बहुत ही साथियों डीजल का रिसाव जनरली बहुत ही प्रदूषण क्रिएट करेगा, तो ध्यान रखेंगे साथियों। आपको बता दूं कि एक नदी है, कौन? अंबरनाय नदी, और उसका पानी जनरली बिल्कुल लाल हो गया है इसके मिक्स हो जाने से, तो इसको ध्यान रखेंगे। यहाँ के राष्ट्रपति जो व्लादिमीर पुतिन जी ने इमरजेंसी की घोषणा कर दी है। और भी हाल ही में रूस ने अपना मतलब रूस के द्वारा रूसी भाषा दिवस 6 जून को सेलिब्रेट किया गया, ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। केंद्र सरकार ने बजट में घोषित नई योजनाओं पर कब तक के लिए ब्रेक लगा दिया गया है? तो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा बजट में घोषित जितनी भी नई योजनाएं हैं उनको कब तक के लिए साथियों, उनको मार्च 2021 तक के लिए ब्रेक लगा दिया गया है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। लेकिन कुछ योजना को छोड़कर, जैसे कि आत्मनिर्भर भारत है और प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजनाओं पर रोक नहीं रहेगी क्योंकि ये असेंशियल है, तो इसे ध्यान रखिएगा साथियों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। अभी हाल ही में देश का पहला राज्य जिसने गरीबी रेखा से नीचे अर्थात बीपीएल के नीचे रहने वाले परिवारों को हाई स्पीड इंटरनेट सुविधा देने की योजना बनाई है, तो ऐसा किस राज्य सरकार ने किया है? केरला ने किया है। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। जनरली फ्रेंड्स इस प्रोजेक्ट को केरल ने फाइबर ऑप्टिकल नेटवर्क नाम दिया है, तो इसे भी ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट हो जाता है। चलिए साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अभी हाल ही में भारत को 2022 में होने वाले किस महिला एशिया कप की मेज़बानी मिली है? तो महिला एशिया फुटबॉल कप की मेज़बानी भारत को सौंपी गई है, जो कि 2022 में आयोजित होगी, तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। साथियों जनरली आपको बता दूं कि फीफा अंडर 17 महिला वर्ल्ड कप की मेज़बानी भी भारत में भी मतलब भारत में ही होना है, तो इसे भी आप ध्यान रखेंगे साथियों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। साथियों किस भारतीय लेखक ने कॉमनवेल्थ लघु कथा पुरस्कार मतलब जीत लिया है?
तो फ्रेंड्स, जो ये पुरस्कार है कॉमनवेल्थ शॉर्ट स्टोरी प्राइज, ये जनरली कृतिका पांडे जी ने जीत लिया है। तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। आपको बता दूँ साथियों, जो ये कृतिका पांडे जी हैं ये भारतीय लेखक हैं और इन्हें 2020 में the great Indian tea and snacks story के लिए ये सम्मान मतलब इन्होंने जीता है, तो ध्यान रखेंगे। और ये जनरली ये प्रतियोगिता 18 वर्ष और उससे अधिक आयु के राष्ट्रमंडल नागरिकों के लिए था, तो ध्यान रखेंगे। और ये कहानी जनरली हिंदू लड़की के एक मुस्लिम लड़के के प्यार में पढ़ने की दास्तां है। क्या हिंदू लड़की के मुस्लिम लड़के के प्यार में पढ़ने की दास्तां है, तो ध्यान रखेंगे साथियों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। अभी हाल ही में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का अगला सालाना शिखर सम्मेलन कब होगा जनरली? तो यह जनरली कब होगा साथियों? तो यह शिखर सम्मेलन जनरली जनरली जनवरी 2021 में होगा। तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स, कोरोना वायरस की वजह से पैदा हुई अनिश्चितताओं के बीच जनवरी 2020 में इस सम्मेलन का आयोजन अब अब किया जाएगा। ध्यान रखेंगे साथियों, इसकी जो थीम है वो द ग्रेट रिसेट है, द ग्रेट रिसेट, तो इसे आप ध्यान रखेंगे, एग्जाम में पूछी जा सकती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। अभी हाल ही में विश्व व्यापार संगठन अर्थात कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में राजदूत यानी कि एम्बेसडर और भारत का अस्थायी प्रतिनिधि किसे नियुक्त किया है? तो किसे नियुक्त किया गया है? ये ब्रजेंद्र नवजीत जी को नियुक्त किया गया है। तो ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा साथियों, ब्रजेंद्र नवजीत। आपको बता दूँ, अगर डब्ल्यू टी ओ की बात करें, world trade organisation full form है और प्रेजेंट टाइम में इसमें एक सौ चौवन मेंबर हैं और मुख्यालय कहाँ है? जिनेवा, जो कि स्विट्जरलैंड में है। इसकी स्थापना एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे में की गई थी। कब? 1995 में। प्रेजेंट टाइम में इसके डायरेक्टर जनरल कौन है? पास्कल लैमी जी हैं, ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। अभी हाल ही में फोर्ब्स 2020 की जारी सूची वर्ल्ड हाईएस्ट पेड 100 सेलिब्रिटी में भारत में सबसे ज़्यादा कमाई के मामले में किस एक्टर का नाम है? तो भारत में कमाई के मामले में टॉप 100 में कौन शामिल हुए हैं? या अक्षय कुमार जी शामिल हुए हैं। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। साथियों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को पढ़ते हैं। दिल्ली के पूर्व पुलिस आयुक्त वेद मारवाह का अभी हाल ही में निधन हो गया, तो वह किन राज्यों के राज्यपाल रह चुके थे? तो वेद मारवाह जी जनरली साथियों कहाँ कहाँ के? ये मणिपुर, मिजोरम और झारखंड, मणिपुर, मिजोरम और झारखंड के राज्यपाल रह चुके थे। तो ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाए, यानी कि उपयुक्त ए एंड बी। तो ध्यान रखेंगे साथियों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। फ्रेंड्स, कोविड नाइन्टीन की वजह से विश्व तीरंदाजी फील्ड चैंपियनशिप 2020 को कब तक के लिए टाल दिया गया है? तो विश्व तीरंदाजी फील्ड चैंपियनशिप 2020 को वर्ष 2022 तक के लिए टाल दिया गया है। Option A, option B correct answer हो जाएगा, ध्यान रखेंगे साथियों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। केंद्र सरकार ने शहरों में वन का आवरण बढ़ाने के लिए किस कार्यक्रम की शुरुआत की है? तो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा शहरों में वन का आवरण बढ़ाने के लिए नगर वन के नाम से एक कार्यक्रम शुरू किया है। तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा, नगर वन, ध्यान रखेंगे साथियों। और जनरली प्रेजेंट टाइम में जो केंद्रीय पर्यावरण मंत्री हैं प्रकाश जावड़ेकर, उन्होंने ही इसकी घोषणा की है। और इसके अनुसार साथियों जनरली 200 निगमों और शहरों में ये कार्यक्रम, मतलब इस कार्यक्रम की शुरुआत की जाएगी। और ये कार्यक्रम जनरली अगले पाँच वर्षों में पूरे भारत में 200 शहरी वन विकसित करना ही इसका मेन लक्ष्य है, उद्देश्य ध्यान रखेंगे साथियों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। फ्रेंड्स, पीओके यानी कि पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में कोहाला पन बिजली परियोजना के लिए पाकिस्तान ने किस देश के साथ समझौता किया है? तो कोहाला पन बिजली परियोजना के लिए पाकिस्तान ने चाइना के साथ समझौता किया है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। साथियों, आप ध्यान रखेंगे जनरली ये परियोजना झेलम नदी पर निर्मित की जाएगी, झेलम नदी पर, और इसकी क्षमता 1124 मेगावाट होगी और भारत ने इसका विरोध किया है। ध्यान रखेंगे क्योंकि विवादित में ऐसा नहीं होना चाहिए, तो लेकिन चाइना के द्वारा सपोर्ट किया जाता है पाकिस्तान का, फिर भी ऐसा किया गया है। ध्यान रखेंगे झेलम नदी इंपॉर्टेंट हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। फ्रेंड्स, पुलिस जवानों के तनाव को दूर करने के लिए किस राज्य में स्पंदन अभियान की शुरुआत की गई है? तो स्पंदन अभियान की शुरुआत छत्तीसगढ़ में की गई है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा, छत्तीसगढ़ राज्य में। साथियों, जनरली जो ये है वो रायपुर में पुलिस जवानों के मानसिक अवसाद को दूर करने के लिए राज्य पुलिस ने इस अभियान को मतलब राज्य पुलिस के द्वारा चलाई जाएगी। ध्यान रखेंगे। अच्छा, छत्तीसगढ़ के बारे में अभी हमने डिस्कस किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। अभी हाल ही में फोर्ब्स के द्वारा जारी 2020 में दुनिया की सबसे ज़्यादा टॉप 100 पेड महिला एथलीट कौन बन गई हैं? तो पेड महिला एथलीट टॉप 100 में फर्स्ट पोजीशन पर नाओमी ओसाका हैं। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। Friends, generally Naomi Osaka ji जो हैं ये जापान के टेनिस खिलाड़ी हैं और इन्होंने 2019 में ऑस्ट्रेलियन ओपन का खिताब और 2018 में यूएस ओपन का खिताब जीता था, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स। साथियों, आशा करता हूँ आप सभी लोगों को ये वीडियो ज़रूर अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स जोन में ज़रूर शेयर करें ताकि इसका फ़ायदा दूसरे साथियों को भी मिल सके। और साथियों, इस वीडियो की Pdf आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका link मैंने वहाँ दे दिया है। सभी Pdf को, यानी कि जैसे Daily Current Affairs की इससे पहले की Pdf को अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप इस मतलब इसका भी link मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। टेलीग्राम चैनल को आप जरूर ज्वाइन कर सकते हैं साथियों। तो उम्मीद करता हूँ अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ ज़रूर शेयर करें। चलिए इसी आशा के साथ जय हिंद, वंदे मातरम।